India में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो जेल जाना पसंद करेगा, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि India के तिहाड़ जेल के अंदर आप पूरा दिन एक टूरिस्ट की तरह भी बिता सकते हैं, जहां न सिर्फ आपको पहनने के लिए कैदियों वाले कपड़े भी मिलेंगे, बल्कि आपको वही खाना भी मिलेगा जो एक कैदी को मिलता है। पर सिर्फ यही नहीं, बल्कि इसके अलावा और भी कई रास्ते India में मौजूद जेल प्रशासन अपनाते हैं जेल के लिए इनकम सोर्स जनरेट करने के लिए। और तो और भले ही आज पूरे देश भर में लोग रोजगार के लिए परेशान हों, लेकिन इसके बावजूद भी जेल के अंदर ही ताजमहल ग्रुप जैसे टॉप फर्म्स चार लाख तक के पैकेज में इन्हीं कैदियों को जॉब तक दे रहे हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरकार India में जेल इकोनॉमी और Prison सिस्टम काम कैसे करता है। अगर आप India में Prison सिस्टम की बात करें तो इसका इतिहास प्राचीन काल जितना पुराना है, जहां उस टाइम पर किसी भी कल्प्रेट को उसके जजमेंट सुनाने से पहले उस ऑफेंडर को ट्रायल के लिए Prison या जेल में डिटेन करके के रखा जाता था। लेकिन उस टाइम पर इन जेल और Prison का सिर्फ एक ही मकसद था कि कल्प्रेट या दोषी को बाकी के समाज से अलग किया जा सके। लेकिन आज के टाइम पर जो मॉडर्न Prison सिस्टम आप India में देख रहे हैं, इसकी नींव ब्रिटिश रूल के दौरान अंग्रेजों ने रखी थी और इसी पीरियड के दौरान ही कई सेंट्रल और रीजनल Prison को पूरे देश भर में बनाया गया था। हालांकि उस टाइम पर भले ही इन जेल्स को अंग्रेजों ने भारतीय लोगों को बीच अपना डर पैदा करने के लिए बनवाया था और वो उस टाइम पर इन प्रिजनर्स को न सिर्फ काफी बुरी कंडीशन में रखते थे, बल्कि ईस्ट India कंपनी के फायदे के लिए उनसे फोर्स्ड लेबर भी करवाया जाता था। लेकिन हमारे देश के आजाद होने के बाद इस Prison सिस्टम में कई रिफॉर्म्स और चेंजेस किए गए और इन प्रिजन्स का फोकस सिर्फ कैद करने की जगह उनके रिहैबिलिटेशन पर शिफ्ट होने लगा। इस टाइम पर India के जेल्स को Prison एक्ट अठारह सौ चौरानवे के अंडर गवर्न किया जाता है, लेकिन उसमें कई बार अमेंडमेंट किए गए ताकि वो आज के माहौल के साथ कोप अप कर सके। इसी वजह से भले ये प्रिजनर्स जेल की चार दीवारी के अंदर कैद हों, उसके बावजूद भी कॉन्स्टिट्यूशन उन्हें कई लीगल राइट प्रोवाइड करता है, जिसमें से right to human treatment, right for fair trial, right to education जैसे कई और राइट्स भी शामिल हैं। इसके अलावा पूरे देश भर में जेल प्रशासन हर रोज कैदियों पर अलग अलग अमाउंट खर्च करता है उन्हें फूड, क्लोथिंग और मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए, जिनमें से Nagaland seventy three thousand eight hundred fifteen rupees per year के साथ अपने कैदियों पर सबसे ज्यादा खर्च करने वाला स्टेट है। वहीं महाराष्ट्र गवर्नमेंट और लक्षद्वीप अपने कैदियों पर सबसे कम खर्च करने वाले स्टेट में से एक है। पर फिर भी जेल की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए जेल प्रशासन को काफी ज्यादा फंड की जरूरत पड़ती है। इसी वजह से जेल के अंदर भी कैदियों को अलग अलग फील्ड में काम करने के लिए भी लगाया जाता है, जिससे न सिर्फ एक प्रिजनर की स्किल डेवलप होती है, बल्कि कैदियों के बनाए हुए सामान को मार्केट में बेचकर जेल प्रशासन अच्छा मुनाफा तक कमाते हैं। इसके अलावा जेल के अंदर फैक्ट्रीज या पूरी इंडस्ट्रीज चलाने की वजह से इन कैदियों को जेल के अंदर भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज का मौका मिलता है, जहां पर वो पचास से सौ रुपए तक का रोज का रोजगार भी कमा सकते हैं। वहीं पर कुछ जेल्स में तो स्किल्ड लेबर्स इससे भी कहीं ज्यादा पैसा कमाते हैं। और तो और सिर्फ यही नहीं, बल्कि India के सबसे ज्यादा क्राउडेड Prison तिहाड़ जेल ने तो अपना खुद का ब्रांड टी जे तक लॉन्च कर दिया है, जहां पर वो snacks, bakery items, handicraft, garments और फर्नीचर अपने टी जे ब्रांड के अंदर सेल करते हैं, जिनकी डिमांड शोरूम्स और मार्केट में काफी ज्यादा है। इसके अलावा तिहाड़ जेल के एक सुपरिटेंडेंट ये बताते हैं कि इस जेल की एक परफ्यूम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में तो वो अब तक डेढ़ लाख बॉटल तक मैन्युफैक्चर कर चुके हैं। और तो और तिहाड़ जेल में ऑपरेट होने वाली फैक्ट्रीज इतनी ज्यादा एफिशिएंटली परफॉर्म करती हैं कि वो साल में पैंतीस करोड़ जितना टर्नओवर तक अर्न कर लेती हैं। शायद इतना टर्नओवर सुनने के बाद अब नमिता जी ये नहीं बोल सकती,
मेरा एक्सपर्टीज नहीं है, I am out.
लेकिन ऐसा नहीं है कि जेल के अंदर सभी कैदी काम करते हैं, बल्कि पूरे देश भर में टोटल Prison पॉपुलेशन में सिर्फ पच्चीस परसेंट ऑफ पॉपुलेशन अपने सेंटेंस के दौरान काम करती है, जिन्हें वेजेस मिल पाती है। जिनमें से बाकी बचे कैदी या तो काम करना ही चूज नहीं करते या फिर अंडर ट्रायल प्रिजनर्स जिनका गुनाह अभी प्रूफ नहीं हुआ है, उनको गुड बिहेवियर या फिर रिहैबिलिटेशन के लिए बिना वेजेस लिए ही काम करना पड़ता है। लेकिन क्या होगा अगर जेल के अंदर मौजूद ज्यादा से ज्यादा कैदी काम करना शुरू कर दें, तो उस केस में काफी हद तक चांस हो सकते हैं कि जेल के अंदर मौजूद इंडस्ट्री फलने फूलने लगे और जेल पूरी तरह से सेल्फ इंडिपेंडेंट हो जाए, जिसकी वजह से कैदियों के ऊपर होने वाले खर्च और यहाँ तक जेल के अंदर मौजूद पुलिस ऑफिसर्स की सैलरी तक को इन फैक्ट्री की कमाई से पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये प्रिजनर सिर्फ जेल की चार दीवारी के अंदर ही काम करते हैं, बल्कि तिहाड़ जेल में मौजूद छह कैदियों को अपने अच्छे बिहेवियर की वजह से सरकार ने जेल के बाहर तक काम करने की अनुमति दे दी थी, जहां वो सुबह आठ से रात आठ बजे तक जेल के बाहर जाकर जॉब कर सकते हैं, लेकिन उन्हें रात को अपने टाइम के अंदर ही जेल के अंदर आकर रिपोर्ट करना होता है। वहीं महाराष्ट्र में मौजूद यरवाड़ा जेल में तो इतनी बड़ी टेक्सटाइल यूनिट तक मौजूद है जो हर रोज पांच हजार क्लोथ तक की कैपेसिटी प्रोड्यूस कर सकती है। यहाँ तक कि एक बॉलीवुड के डायरेक्टर मधुर भंडारकर की मूवी जेल में पहने गए सेलिब्रिटीज के कपड़ों की सप्लाई भी इसी यरवाड़ा सेंट्रल जेल से ही ली गई थी। और तो और ऐसा नहीं है कि जेल के अंदर कैदियों के पास सिर्फ काम करने के अलावा कोई और फैसिलिटी और अपॉर्चुनिटी नहीं होती, बल्कि जेल में मौजूद कैदियों को एजुकेशन फैसिलिटी भी प्रोवाइड करी जाती है, जिसके लिए ज्यादातर सभी जेल्स के अंदर प्रॉपर लाइब्रेरी तक बनाई गई है, जहां से न सिर्फ आप अपनी हायर स्टडीज पूरी कर सकते हैं, बल्कि जेल के अंदर ऑपरेट किए जाने वाले स्टडी सेंटर इग्नू से एफिलिएटेड तक होते हैं। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भले ही जेल के अंदर एजुकेशन फैसिलिटी मौजूद हो, पर शायद ही कोई ऐसा कैदी होगा जो जेल के अंदर पढ़ाई करता होगा। तो शायद आप गलत है, क्योंकि ना सिर्फ जेल के अंदर कैदी पढ़ाई भी करते हैं, बल्कि आप लोगों को ये बता दें कि तिहाड़ जेल के एक कैदी ने तो साल दो हज़ार आठ में जेल के अंदर से ही यू पी एस सी जैसे India के सबसे टफ एग्जाम की ना सिर्फ पढ़ाई करी बल्कि उस एग्जाम को क्लियर करके एक आई ए एस ऑफिसर तक बन गए। इसके अलावा साल दो हज़ार सत्रह में इसी तिहाड़ जेल के छाछठ कैदियों ने, जो कि काफी सालों से जेल के अंदर काम करते थे, उनकी स्किल को देखते हुए उनके सेंटेंस खत्म होते ही Vedanta, I D E I M private limited और ताजमहल ग्रुप जैसी बड़ी कंपनी ने इन कैदियों को चार लाख तक के पैकेज में रिक्रूट तक कर लिया। आप हमेशा से यही सोचते आ रहे होंगे कि जैसा कि मूवी में दिखाया जाता है कि एक कैदी अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ एक सेल के अंदर ही गुजारता है, पर असलियत में जेल का माहौल पूरी तरह से बिल्कुल ही अलग होता है, क्योंकि जेल की चार दीवारी के अंदर भी पूरी की पूरी एक अलग दुनिया ही चल रही होती है, जहां ना सिर्फ लोग काम भी कर सकते हैं बल्कि जेल के अंदर जो कैदियों को खाना मिलता है उसके अलावा भी कैदी चाहे तो अपनी मर्जी से जेल के अंदर मौजूद कैंटीन से अपनी जरूरत का सामान भी खरीद सकता है। लेकिन फिर भी आप लोगों को ये बता दें कि जेल के अंदर नॉर्मल इंडियन करेंसी नहीं चलती, बल्कि वहां अलग तरह के कूपन्स या टोकन चलते हैं। और वहीं कुछ जेल्स में तो ये टोकन की जगह अकाउंट सिस्टम भी होता है, जिसके जरिए कैदी अपना कमाया हुआ पैसा खर्च कर सकते हैं। और ये सिस्टम ज्यादातर जेल प्रशासन कैदियों की सुरक्षा के लिए ही बनाते हैं, ताकि जेल के अंदर एक कैदी दूसरी कैदी के पैसा छीन ना सके, क्योंकि चाहे जो भी हो आखिरकार है तो वो एक मुजरिम ही। और तो और जेल के अंदर गैंग सिस्टम भी काफी ज्यादा चलता है, जिसमें ज्यादातर कैदी किसी न किसी गैंग्स या ग्रुप से बिलोंग करते हैं और जेल के अंदर इन गैंग्स की आपस में लड़ाई भी होती है। इसी वजह से ये अकाउंट सिस्टम ज्यादा एफिशिएंट होता है जेल के लिए। तो अब आप लोग काफी हद तक ये जान चुके हैं कि जेल की इकोनॉमी और Prison सिस्टम एक्चुअली में काम कैसे करता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।